लोजिस्टिक की दुनिया में नमबर वन बनने के लिए भारतिये मालगाड़ियों के लिए तयार हो रहा है नया रेल नेटवर्क अलग-अलग ट्रैक पर दोड़ेंगी यात्री ट्रेन और मालगाड़ी भारत में माल धुलाई के लिए बन रहा है 3000 किलोमीटर का नया रेल नेटवर्क अपने विशाल नेटवर्क के बावजूद भारतिये रेल कई विक्सित देशों से पिछड़ी है खास तोर पर माल धुलाई के मामले में देश अभी भी काफी बीचे है लेकिन डेडिकेटर फ्रेट कोरिडोर के बाद भारत लोजिस्टे की दुनिया में एक अलग पहचान मना लेगा भारतिये रेलवे अपनी कमाई का तेने सच फीसिती हिस्सा माल ठोकर लाती है लेकिन उनकी कोई पूच परक नहीं होती जबकि 27 फीसिती कमाई देने वाली याती ट्रेडों पर जादा खर्चा हो जाता है लेकिन अब देश में दो नई कोरिडोर बन रहे हैं इस्टन और वेस्टन डेडिकेटर फ्रेट कोरिडोर इस्टन डेडिकेटर फ्रेट कोरिडोर की लंबाई 1856 किलोमीटर है जो पंजाब के लोधियाना से शुरू होकर पस्चिब बंगाल के दनकुरी तक बन रहा है वही 1504 किलोमीटर का वेस्टन फ्रेड कोरिडोर उत्रप्रदेश के दादरी से मुंबई के जवारलान नहरू पोर्ट तक बनेगा इन कॉरिडोर की निर्माण से मुख्य रेलवे लाइन से ट्राफिक कम हो जाएगा ऐसे में यात्री ट्रेनों की स्पीड बढ़ जाएगी और कम से कम समय में वे अपनी दूरी तैह कर सकेंगी इसके अलावा freight corridor की railway line मालगाडी के speed को 25 km प्रती घंटा से बढ़ा कर 75 km प्रती घंटा तक कर देगा मालधुलाई परिवहन में इजाफा होगा और मालगाडियां बिना किसी समस्या की corridor पर दोड़ेंगे मालगाडी के लेट होने के कारण उसकी लागत बढ़ जाती है लेकिन अब special track बढ़ने से ये संकर दूर होगा क्योंकि dedicated freight corridor पर कोई सवारी गाड़ियां नहीं होगी जिससे मालगाडियों की offset speed 25 से बढ़कर 75 km प्रती घंटा हो जाएगी किसी पे देश को आगे बढ़ाने के लिए अंतराशी वैपार में हिस्सेदारी बढ़ानी होती है जिसके लिए समुद्री जहाज से वैपार पर जोड़ देना होता है जिसमें भारत फिलाल काफी पिछड़ जाता है लेकिन DFC के कारण माल जल्दी से बंदरगाहों तक पहुचेगा और वहाँ से जहाज में माल को लोड़ कर दिया जाएगा भारत के 9 राज़ों में ही बंदरगाह है लेकिन इंडस्ट्री अंदर के राज़ों में है इसी दूरी को घटाने में DFC करांतिकारी कदम होगा चीन में लोजिस्टिक का खर्च करीब 6% है लेकिन भारत में यही खर्च बढ़कर 30% हो जाता है DFC के बाद खर्च में कमी आएगी जिससे दुनिया की कई कमपनिया भारत में वैपार करने के लिए तेजी से रुख करेंगी माल ढूलाई के लिए रेलवे में डबल स्टेक कंटेनर चलाया जा रहा है यानि कि एक कंटेनर के उपर एक इससे एक बार में ही दुगना माल डिलीवर हो सकीगा शुरुआप में डबल कंटेनर वाली माल गाड़ी में डीजल इंजन लगाया जाता था लेकिन बाद में इलेक्ट्रिक वैग 12 इंजन मना लिया इस इंजन के मदद से बड़े अलाम से डबल कंटेनर वाली माल गाड़ी चल सकती है साथी डीजल पर खर्च से 12,000 करोड की बज़त भी हो रही है डीएफसी के कारण भारत में ही कई पर 24 घंटे में पैकेज जेनीवर हो सकेगा डीएफसी के फाइदों पर नज़र डाले तो मालगाडियों की स्पीट पे 75 किलो मीटर परती घंटा हो जाएगी पूरे भारत में 24 घंटे में माल सप्लाई हो जाएगा माल दुलाई की खर्च में कमी आएगी एक बार में 2 घिलो मीटर लंबी डबल स्टेक कंटेरर ट्रेन चलेंगी इलक्रिक इंजन के कारण परियावरन प्रदूशन कम होगा बंदर गाहों पर जहाजों को ज़ादा इव्दान नहीं करना होगा डीएफसी के कारण लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा कारोबारियों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट में मदद मिलेगी और भारत लोजिसिक की दुनिया में आगे निकल जाएगा डेडिकेटर फ्रेट कोरिडोर के कारण मालगारी ही नहीं यात्री ट्रेनों को भी नया जीवन मिलेगा भारत से होने वाले निर्यात को मिलेगा बिलोरिपोर्ट एक भारत म्यूज